आप सभी लोगों का यहाँ बहुत स्वागत है। आज हम एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं जिसके अंदर जयपुर की जनता के साथ जो ये भाजपा सरकार है किस तरीके से बस एक इवेंट सरकार बन के रह रही है, प्रोग्राम पे प्रोग्राम कर रही है, लेकिन जमीनी स्तर पर पूरी तरीके से फेल हो चुकी है। हर त्योहारों पे सीवरेज लाइन से लेकर नगर निगम की जो खस्ता हालत है वो किसी से भी छुपी हुई नहीं है, सब उसे त्रस्त हो चुके हैं। तो इसी को लेके एक हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं और हमारे आदरणीय अध्यक्ष साहब इसकी शुरुआत करेंगे। जी पालीवाल जी।
सभी पत्रकार बंधुओं का स्वागत और आप सभी को दीपावली की भी बहुत बहुत बधाई। जैसा कि आप लोगों को पता है कि aam aadmi party का जो बनी थी बदलाव के लिए बनी थी, और मुझे बहुत खुशी होती है कि aam aadmi party के कारण आज पूरे देश ही नहीं पूरे विश्व में बदलाव आ रहा है। और हम लोगों ने जिस तरह से आप लोगों से पहले भी कहा है कि aam aadmi party Rajasthan के अंदर एक विपक्ष के रूप में अहम भूमिका निभाएगी, उसी क्षेत्र में हम लोगों ने काम चालू कर दिया है। जयपुर में हमारे जिलाध्यक्ष अर्चित भाई हैं, इनके नेतृत्व में पूरे जयपुर के अंदर जो एक आम आदमी की परेशानी होती है, एक आम आदमी सिर्फ परेशान होता है तो अपने बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा, अच्छे अस्पताल, छोटी छोटी शिकायतें, टूटी सड़कें, जो प्रॉब्लम्स है जिसके लिए एक आम आदमी धक्के खाता है, उसको लेकर जयपुर के अंदर एक मिशन चालू हम लोग कर रहे हैं और जिसकी आज शुरुआत हम लोग करेंगे। इसके अलावा आप लोगों से एक चीज़ और शेयर करना चाहता हूँ, दिल्ली विधानसभा चुनाव बिल्कुल पास में आ गया है और जिस तरह से भाजपा सरकार अपनी E D, C B I, income tax जैसे डिपार्टमेंटों का यूज कर कर arvindkejriwal, सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया, संजय सिंह जैसे नेताओं को तानाशाही करके जेल के अंदर डाल के aam aadmi party को खत्म करना चाहती है। लेकिन aam aadmi party आम आदमी की पार्टी है। aam aadmi party में सभी कार्यकर्ताओं का बहुत सहयोग है। देश की जनता aam aadmi party को चाहती है। जिस तरह से एक आम आदमी arvindkejriwal जी ने दिल्ली के अंदर एक मॉडल प्रस्तुत किया, आज दिल्ली की जनता उस मॉडल से खुश है। जिस तरह से दिल्ली में एक ईमानदार राजनीति हो रही है, हर बच्चे को, गरीब के बच्चों को भी अच्छे सरकारी स्कूल मिल रहे हैं, वर्ल्ड क्लास स्कूल मिल रहे हैं, अच्छे अस्पताल, हर तरह की चिकित्सा फ्री है, मोहल्ला क्लिनिक बनाए गए हैं, बुजुर्गों को तीर्थ यात्राएं मिल रही हैं। इन सब काम करने के बाद आज दिल्ली की जनता बहुत खुश है और एक बार नहीं, दिल्ली की जनता ने तीन बार arvindkejriwal को मुख्यमंत्री बनाया है। दिल्ली के अंदर कल हमारे राष्ट्रीय संयोजक arvindkejriwal जी ने, क्योंकि दिल्ली के विधानसभा चुनाव बिल्कुल पास आ गए हैं और arvindkejriwal जी ने जेल के आने के बाद मुख्यमंत्री का पद त्याग दिया था, उन्होंने जनता के ऊपर छोड़ दिया है कि अगर मैंने दिल्ली के लिए अच्छा काम किया है तो जनता मुझे वापस मुख्यमंत्री बनाएगी। तो कल हमारे राष्ट्रीय संयोजक arvindkejriwal जी ने दिल्ली के अंदर एक नंबर नंबर निकाला है जिससे पूरे देश के अंदर कार्यकर्ताओं को आमंत्रित किया है और उन्होंने एक वेबसाइट भी बनाई है, फिर लाएंगे kejriwal डॉट कॉम। इस पे aam aadmi party के पूरे Rajasthan के कार्यकर्ता, पूरे हिंदुस्तान के कार्यकर्ता अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया है seven two seven seven nine seven two seven seven nine. इस नंबर पर भी प्रत्येक कार्यकर्ता जिसके मन में इच्छा है कि हमारे देश के अंदर बदलाव आना चाहिए, हमारे बच्चों को रोजगार मिलना चाहिए, हमारे बुजुर्गों को जो सुविधाएं मिलनी चाहिए वो सुविधाएं देश के अंदर नहीं मिल पा रही है। सत्तर साल हो गए भाजपा और कांग्रेस को राज करते हुए, लेकिन इस देश का आम आदमी aam aadmi party को एक आशा की किरण से देख रहा है। इसी को लेकर हम लोग आपके बीच में आए हैं और इसी मिशन को लेकर मैंने आप लोगों से पहले भी कहा था कि aam aadmi party Rajasthan के अंदर पूरी ताकत के साथ संगठन का निर्माण कर रही है। हम लोग गांव-गांव दानी दानी जाएंगे, लोग बागों की जो भी समस्याएं हैं उसको पूरी करेंगे। और जो अब छोटे चुनाव आ रहे हैं, क्योंकि संगठन मजबूत होता है छोटे चुनाव से, इस बार aam aadmi party Rajasthan के अंदर पूरे निकाय के चुनाव पूरी मजबूती के साथ लड़ेगी और संगठन को मजबूत करेगी।
Rajasthan में संगठन aam aadmi party का खड़ा क्यों नहीं हो पा रहा है? क्योंकि अभी भी देखें तो सदस्य ज्यादा नहीं जुड़ पाए, ना धरातल पर aam aadmi party के आंदोलन देखते तो है, लेकिन भीड़ बहुत नहीं नजर आती, क्योंकि आपके साथ भी कई बार आंदोलन आपने किए, भीड़ पंद्रह से बीस हजार।
देखिए, aam aadmi party आम आदमी की पार्टी है और इस देश के अंदर कोई आम आदमी आवाज उठाता है, आपने देखा जिस तरह से arvind kejriwal जी को, एक ईमानदार, पूरे हिंदुस्तान में ऐसा कोई मुख्यमंत्री नहीं है जो उनके मुकाबले कट्टर ईमानदार हो। aam aadmi party कट्टर ईमानदार पार्टी है। जो हम लोगों ने जनता को सुविधाएं दी हैं, ये भाजपा और कांग्रेस सत्तर साल में भी आम जनता को नहीं दे पाई। ये लोग हमसे डरते हैं, हमारे नेताओं से डरते हैं, इसी कारण ये हमारे नेताओं को जेल के अंदर डालकर खत्म करना चाहते हैं। लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं। आम जनता डरती है। आज हम लोगों के पास हर आम जनता चाहती है aam aadmi party की सरकार आए, लेकिन कार्यकर्ताओं को जिस तरह से जेल, आपने कुछ दिन पहले देखा था, हम लोगों ने प्रदर्शन किया था, आज बत्तीस कार्यकर्ताओं के ऊपर जेल जेल में डालने का और केस लगा दिए। तो जिस तरह से भाजपा और सरकार हम लोगों को डरा रही है, हम लोग डरने वाले नहीं हैं। और आप देख लीजिएगा, इस बार दिल्ली के अंदर पहली बार में हमारी सत्ताईस सीटें आई थी, दूसरी बार में हमारी सड़सठ सीटें आई थी, तीसरी बार में हमारी बासठ सीटें आई थी। और दिल्ली की जनता इस बार काम की राजनीति, जिस हिसाब से aam aadmi party ने काम किया है, arvind kejriwal जी ने रिजाइन इसी बात पर दिया है कि जनता चुनेगी। मुझे पूरी आशा है हिंदुस्तान के प्रत्येक कार्यकर्ता जाकर दिल्ली में प्रचार करेंगे और इस बार दिल्ली की जनता अच्छी राजनीति, अच्छे काम की बदौलत arvindkejriwal जी को चौथी बार मुख्यमंत्री बनाएगी और सत्तर में से सत्तर सीटें दिल्ली के अंदर आएंगी।
दिल्ली में तो aam aadmi party जीत भी रही है, वहाँ पर भरोसा भी है पार्टी को, लेकिन Rajasthan में पार्टी क्यों नहीं रही है, कमजोर दिख रही है, वजह क्या मानते हैं? संगठन में कमजोरी?
नहीं, संगठन में कोई कमजोरी नहीं, हम लोग ईमानदार राजनीति करते हैं। हमारे पास ईमानदारी से हम लोग करते हैं, हम लोग किसी भी तरह भ्रष्टाचार नहीं करते हैं, किसी भी तरह का करते हैं। तो हमने हमने आपको बताया ना कि आज कोई कार्यकर्ता आम आदमी से जुड़ता है, अगर वो खुल के काम करता है तो भाजपा और कांग्रेस की जो सरकारें हैं ये आम आदमी को डराती हैं, लेकिन कुछ नहीं है। इसके बावजूद भी आप देखिएगा, आप देख रहे हैं निरंतर आज जब से aam aadmi party बनी है, aam aadmi party का कारवां बढ़ रहा है, Rajasthan में भी आम आदमी का कारवां बढ़ रहा है। और इस बार जो निकाय के चुनाव होंगे उसमें आम जनता दिखाएगी आम आदमी की ताकत क्या होती है।
हमारे जयपुर जिला अध्यक्ष आर्चित जी अब आपको जयपुर के जो आगामी चुनाव होने जा रहे हैं निगम के, उसके संदर्भ में अपनी बात रखेंगे। जी सर।
सबसे पहले तो सभी पत्रकार साथियों को नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को आने के लिए। और दिवाली के बाद ये पहली पीसी हो रही है, आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आने वाली निकाय चुनाव के लिए हम सभी aam aadmi party जयपुर के कार्यकर्ताओं ने एक कैंपेन लॉन्च किया है जिसका नाम है मिस कॉल सदस्यता कैंपेन। इसके अंदर हम जयपुर के उन सभी वार्डों से, जिन वार्डों के अंदर परेशानी है, तकलीफ है, उन सभी के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया है और साथ ही एक सदस्यता नंबर भी जारी किया है कि जो जो लोग aam aadmi party से जुड़ना चाहते हैं। कई बार ऐसा होता है, मैं एक बात कहना चाहूंगा, शायद आप लोग इसे वाकिफ रखते हो नहीं रखते हो, कि कई बार मीडिया भी aam aadmi party के कामों को उतनी बेहतर तरीके से नहीं दिखाता जितनी बेहतर तरीके से कांग्रेस और बीजेपी को दिखाया जाता है। कई बार हमारी बातें जनता तक पहुंचने से रह जाती है क्योंकि एक आप सबसे बड़ा माध्यम है जिसके थ्रू जनता तक हमारी बातें पहुंचे। अभी हमारे साथी ने कहा कि आपकी संख्या बल कम रहती है, तो मैं इनको बताना चाहूंगा, इन्हीं ने कवर किए। कई बार हमारे तीन तीन चार चार हजार आदमियों की सदस्यता ग्रहण समारोह वीटी रोड मानसरोवर में आज के छह महीने पहले हुआ था, चुनाव के सॉरी चुनाव के दो महीने पहले, तीन महीने पहले हुआ था। पर हमारी बातें जनता तक प्रॉपर नहीं पहुंच पाती है, शायद इसी चक्कर में हमारी संख्या अब धीरे धीरे घटने लगी वापस से, कि लोगों को ऐसा लगा हम जागरूक नहीं है, हम काम नहीं कर रहे। और वापस से हम ये मिस कॉल नंबर, ये सदस्यता नंबर जारी करके ज्यादा से ज्यादा कार्यकर्ताओं को, ज्यादा से ज्यादा नेताओं को, ज्यादा से ज्यादा अच्छे लोगों को जो सामाजिक राजनीति करना चाहते हैं, अच्छी राजनीति करना चाहते हैं, जनहित की राजनीति करना चाहते हैं, उन सभी को आमंत्रित करेंगे। आप सभी को पता है कि जयपुर के अंदर ढाई सौ वार्डों के अंदर करीबन दस परसेंट से ऊपर निकाय सीटें जो हैं निर्दलीय पार्षदों की हैं। ये वो लोग हैं जो लोग हमेशा से स्वच्छ राजनीति, साफ सुथरी राजनीति करते आते हैं और उनको बीजेपी और कांग्रेस मौका नहीं देती। क्यों? क्योंकि बीजेपी और कांग्रेस के अंदर ऐसे लोगों को टिकट दिया जाता है जिनकी अप्रोच हो, जिनके पास पैसा ज्यादा हो, जिनके पास ताकत ज्यादा हो। ये बीस पच्चीस लोग जो निर्दलीय जीत के आते हैं, निश्चित तौर पे वो लोग हैं जिन लोगों को दोनों पार्टियां मौका नहीं देती। ऐसे अच्छे लोगों को अब की बार aam aadmi party एक विकल्प के रूप में उभर के आएगी और ऐसे अच्छे लोगों को मौका देगी। और निश्चित तौर पर आने वाले समय में आप सभी लोगों को हम बताएंगे कि निकाय के अंदर, निकाय चुनाव जयपुर के अंदर मैं आप लोगों को विश्वास दिलाता हूँ, निकाय चुनाव जयपुर के अंदर aam aadmi party बहुत ही बेहतर परफॉर्मेंस करके दिखाएगी।
रेमान, मेरा ये सवाल था कि जब aam aadmi party का दिल्ली में उदय हुआ तो arvindkejriwal जब प्रेस वार्ता करते थे तो पत्रावली देते थे शीला दीक्षित सरकार के भ्रष्टाचार की।
हाँ जी
आप पिछले पांच साल में गहलोत सरकार के कोई भ्रष्टाचार नहीं खोल पाए, न कोई कागज दिए। साल भर होने को जा रहा भजनलाल जी का भी ये जबानी आरोप प्रत्यारोप की जगह डॉक्यूमेंट्स आप उपलब्ध कराइए ना मीडिया को, तब खबर छपेगी अपनी।
बिल्कुल, अभी हमारे साथ ही जो जयपुर जिले के उपाध्यक्ष हैं अमित गुप्ता जी और अमित दादी जी, आर टी आई के कागज के समेत आपको ये दिखाएंगे कि निगम में कितनी ज्यादा संख्या के अंदर स्थानीकरण रिक्त है, कितनी पोस्टिंग रिक्त पड़ी है, कितनी खाली पड़ी है, कितने लोगों को तुरंत प्रभाव से आज की डेट के अंदर निगम में ड्यूटी पे रखा जा सकता है, निगम के प्रशासन को दुरुस्त किया जा सकता है।
अमित जी दादी,
पर आज तक साल भर हो गया है, कांग्रेस और बी जे पी निगम को लेकर लड़ रही है। मालूम पड़ता है संख्या कांग्रेस की ज्यादा है, बोर्ड बी जे पी का बन रहा है, मेयर कांग्रेस की है, सपोर्ट बी जे पी को कर रही है, ये सब आप लोगों के सामने है। पर जनता के साथ में देखा जाए तो कोई भला नहीं हो रहा है, जनता के काम कुछ भी नहीं हो रहे।
अध्यक्ष जी, आपको पता है कि निगम चुनाव आने वाले हैं, क्या कांग्रेस बी जे पी की पार्टी के नेता आपसे संपर्क कर रहे हैं?
अमित जी,
बिल्कुल, आप मैं अभी मैं नाम के साथ तो नहीं बता सकता हूँ, पर काफी सारे लोग ऐसे हैं जो लोग अच्छी स्वच्छ राजनीति करते हैं, बीते काफी समय से कांग्रेस और बी जे पी में टिकट भी मांग रहे हैं पर उनको नहीं मिल रहे, तो काफी सारे लोग संपर्क में हैं, वो जुड़ना भी चाहते हैं, पार्टी के लिए काम भी करना चाहते हैं और वार्ड के चुनाव लड़के पार्टी को धरातल से एक संगठन देने की इच्छा वो लोग रखते हैं।
आपने निगम की बात करी, निगम में जो आदर्श नगर जोन है और जो मोती डूंगरी जोन जो कि अब ये मालवीय नगर जोन बन गया है, वहाँ जो भी डी सी आता है एक एक बिल्डिंग का एक एक करोड़ रुपए लेता है और ये कोई छुपा हुआ नहीं है, राजापास आदर्श नगर में वो भी है।
आप
तो आपकी पार्टी क्या काम कर रही है, कुछ निकाल के नहीं ला रही मसाला।
मैं आपको बताना चाहूंगा, महीने भर पहले ही इसी तरीके से हम लोगों ने एक धरना आदर्श नगर जोन के अंदर दिया था और उसके अंदर हमने, हालांकि बिल्डिंगों को लेकर नहीं था, हमने नाली की और रोड की साफ सफाई को लेकर के दिया था।
अमित,
अब बिल्डिंग के ऊपर जिस तरीके से आप बता रहे हो कि वो रिश्वत ले रहे हैं, ये सब कर रहे हैं, इसके ऊपर अगर कोई सबूत मिलेगा तो निश्चित तौर पर हम लोग पूरा प्रयास करेंगे उनके ऊपर एक्शन हो।
इसी संदर्भ में
विधानसभा चुनाव में Rajasthan के अंदर aam aadmi party का परफॉर्मेंस जीरो रहा। अभी निकाय चुनाव आ रहे हैं, इसमें क्या उम्मीद?
देखिए, हर पार्टी की अपनी एक लिमिटेशन होती है। आपको पता है पिछले ग्यारह बारह साल में aam aadmi party आगे है। हर पार्टी को एक स्ट्रक्चर एक इस तरीके का चाहिए होता है, काफी सारी रिसोर्सेज होते हैं जो हर पार्टी को चाहिए होती है। aam aadmi party कांग्रेस और बी जे पी जितनी पुरानी नहीं है कि उनके पास धन संसाधन और हर तरीके के संसाधन इतने हैं। aam aadmi party हमारे जैसे आम लोगों से, जो छोटी मोटी दुकान पे बैठ करके, छोटे मोटे कपड़े का व्यापार करके, इस तरीके के लोगों से बनी हुई पार्टी है। तो हमारे पास कई संसाधनों की कमी है, तो कम संसाधन से हम कोशिश कर रहे हैं पार्टी को आगे बढ़ाने की। पार्टी की एक तरफा सरकार है, दिल्ली में एक तरफा सरकार है, परफॉर्मेंस आया, गुजरात के अंदर चार पांच सीटें निकली, इसी तरीके से हरियाणा में निकलती। आज जिस टाइम पे राजस्थान में चुनाव थे उस टाइम पे पार्टी के बड़े लीडर्स को जेल में डाल डाला जा चुका था। arvindkejriwal जी दिल्ली और पंजाब को संभाल के रखना, उसके अंदर थोड़े व्यस्त थे। अगर उनका हमको समय मिलता तो निश्चित तौर पर राजस्थान के अंदर भी कुछ सीटें निकल के जरूर आती।
साथियों, मैं आपको एक चीज और अवगत कराना चाहता हूँ। आप जैसे कह रहे हैं कि फैक्ट पर काम करती है aam aadmi party, तो उसी संदर्भ में हमारे वरिष्ठ उपाध्यक्ष अमित दाधीच जी है, वो जो वर्ल्ड हेरिटेज सिटी जयपुर है उसको लेके जो बड़े बड़े वादे बीजेपी पार्टी करती है, उनके मेयर करते हैं, उनकी सच्चाई क्या है हम उससे आपको अवगत करा देते हैं। अमित जी।
नमस्कार जय हिंद साथियों, मैं आपका बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूं और आपके माध्यम से मैं जानकारी देना चाहता हूं कि भ्रष्टाचार का आलम हमारे पूरे देश में जो जिस स्थिति पे चल रहा है, भ्रष्टाचारियों को तो जो है एक बड़ी राहत दी जाती है इन सरकारों की तरफ से और जो ईमानदार है उनको अंदर डाला जाता है। वास्तविकता में अगर देखा जाए तो जयपुर की स्थिति भी यही जो है, नगर निगम जो है हमारे दो मेयर जो उनके ऊपर इतने आरोप लगे भ्रष्टाचार के, दो दो बार तीन तीन बार उनको निष्कासित किया गया, उसके बावजूद उनको वापस से बहाल भी किया गया। वो माजरा पूरी जनता ने देखा है। और आज aam aadmi party जो इस इस वक्त जो खड़ी है पूरे देश में चुनाव लड़ने की इस राजनीति में, वो ईमानदारी और काम करने की राजनीति से राजनीति करती है। aam aadmi party एक आम आदमी के विकास के लिए काम करती है। और राजस्थान में भी अब आने वाले समय में हम लोग कदम उठा रहे हैं, आम आदमी से हम संपर्क में हैं और जो उनकी जो समस्याएं हैं उन समस्याओं को हम जो है समाधान के लिए आवाज भी उठाते हैं। और इसी में हमने कुछ तथ्य भी निकाले थे नगर निगम की व्यवस्था के कि नगर निगम में कितने कर्मचारियों की पोस्टिंग है। सात हजार एक सौ चौवालीस जहां उनके कर्मचारियों की पद है, उनमें से सात तीन हजार चार सौ सात सौ चार मतलब पचास परसेंट से ज्यादा उनके पद खाली पड़े, कहां से सफाई होगी? और सुपरवाइजर अट्ठाईस पद में से छब्बीस पद, मात्र दो पद भरे हुए हैं। नगर निगम की ये स्थिति है, सफाई कहां से होगी? इनकी रैंकिंग की अगर बात करते पूरे देश में दो हज़ार अठारह में इनकी रैंकिंग थी सफाई की उनतालीस, उनतालीसवें नंबर पे इनका रैंकिंग था, तो वही आज घटते घटते दो हज़ार तेईस में एक सौ इकहत्तर और एक सौ तिहत्तर। ग्रेटर की बात करते हैं तो हेरिटेज हेरिटेज की बात करते हैं तो एक सौ तिहत्तर और ग्रेटर की बात करते हैं तो एक सौ तिहत्तर, एक सौ इकहत्तर और एक सौ तिहत्तर वे रैंक पे ही आ गए। तो ये अगर इनके आलम इस तरह से रहेंगे तो जनता तो त्रस्त रहेगी। जब सफाई नहीं होगी प्रॉपर, वहां सीवरेज लाइन की व्यवस्था नहीं होगी, वहां सड़कें नहीं होंगी, इनकी अगर इसी तरह से ये मॉड्यूल इनका कचरा अगर बढ़ता जाएगा तो जनता तो त्रस्त होगी। और जनता आज भी चाहती है जनता आज चाहती है कि इन दोनों सरकारों से ये त्रस्त होकर के परेशान हो गई। अब उनका एक ही मूड है, जो जनता का मानस है, मकसद है कि aam aadmi party सच्ची ईमानदारी से काम करती है और वाकई में मॉड्यूल जो उन्होंने दिल्ली में बनाया, पंजाब में बनाया, अब वो जनता चाहती है कि ये मॉड्यूल जो है नगर निगम में, जयपुर में भी हम लोग ये मॉड्यूल बना करके देंगे। हम उसके लिए पूरी मेहनत और ईमानदारी के साथ में जनता के साथ जुड़कर काम करने के लिए तैयार हैं।
साथियों, इसी के साथ मैं आज बड़ी खुशी के साथ आपको अवगत कराना चाहता हूँ कि aam aadmi party तो आप जैसे निरंतर देख रहे हैं, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए भी आज पूरे जयपुर जिले के अंदर हमारे कैंप चलाए जा रहे हैं। उसके साथ ही हम जमीन पे छोटे छोटे मुद्दों को लेकर काम कर रहे हैं और उसी संदर्भ में आज हमने एक मिस कॉल नंबर भी जारी करा है। क्षेत्र के अंदर, जयपुर जिले के अंदर किसी भी व्यक्ति को कोई भी समस्या हो तो वो सिर्फ हमें मिस कॉल कर सकता है, हम उस पर वापस कॉल करेंगे और उसकी जो समस्या है, जैसे वो नाली से जुड़ी हुई हो, बाढ़ से जुड़ी हुई या प्रशासन से जुड़ी हुई हो, हम उसके साथ संघर्ष करने को तैयार है, क्योंकि aam aadmi party का जो जन्म है वो संघर्ष से ही हुआ है।